जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और आज का दिन भी ट्रेडिंग के हवाले से अच्छा गुजरा होगा। माशाअल्लाह से 600 पॉइंट्स का इजाफ़ा और सबसे अच्छी बात यह है कि मार्केट का जो एक साइकोलॉजिकल लेवल है पैंसठ हज़ार का, आ, मार्केट ने पैंसठ हज़ार को क्रॉस करके जो है वो बल्कि 500 पॉइंट्स ऊपर दे दिए और क्लोजिंग जो है वो पैंसठ हज़ार पाँच सौ दो पर दी है। मार्केट का हाई पैंसठ हज़ार छः सौ चौबीस का रहा, मार्केट की क्लोजिंग हाई पर रही और एक ड्रामाई तौर पर आज मार्केट में वॉल्यूम बहुत अच्छा रहा। आ, मैं ज़ाती तौर पर वॉल्यूम में इंक्रीज़ नहीं देख रहा था। आ, मेरा ये ख्याल था कि पंद्रह के बाद जो है वो वॉल्यूम इंक्रीज़ होगा, लेकिन चलें अच्छी बात है अगर उससे पहले और मेरी तवक्को के बरअक्स जो है वो अगर वॉल्यूम जनरेट हुआ है तो बहुत अच्छा साइन है। आपकी तवक्को के बरक्स अगर मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्म करे तो ये अच्छी बात होती है, क्योंकि आप जो है आपका टारगेट छोटा होता है लेकिन आपको बड़ा आउटपुट मिल जाता है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। पैंसठ हज़ार पर क्लोजिंग जो है ये बहुत ही पॉजिटिव साइन है। बाकी इंशाल्लाह आगे चलते हैं तो बात करेंगे कि मुमकिना तौर पर रेजिस्टेंस जो है वो क्या हो सकती है। आगे चलते हैं जी और 600 पॉइंट्स के इजाफे के साथ मार्केट में जो सर्किट ब्रेकर है वो क्या कहता है। माशाल्लाह से आज भी 10 कंपनीज अपर कैप हैं। टॉमसिल तो जनाब रुकने का नाम नहीं ले रहा। चलें अच्छी बात है जी, उन्नीस उन्नीस रुपये पच्चीस पैसे की बाइंग थी। चलें जिन्होंने अब अय्याशी करनी है वो करें, आ, लेकिन अब इससे दूर रहिएगा। आ, मैं गुज़िश्ता दो दिन से ये बात कह रहा हूँ। सुना है जी सरमाया वालों ने वीडियो बना दी है इसके ऊपर। <laughs> चलें जी अच्छी बात है, आ, लोगों को बनानी चाहिए। मुझे किसी ने सेंड की आ, मेरे व्हाट्सएप पे, उन्होंने कहा जी लेखें जी आपने ही नहीं सिर्फ खरीदा हुआ, बड़े बड़े दूसरे लोगों ने भी खरीदा हुआ। देखें यही तो बात होती है ना कि लोग जो हैं वो ख़रीदते हैं चीज़ को, फिर इंतज़ार करते हैं कि मार्केट जो है वो बेहतर परफॉर्म करे या वो शेयर परफॉर्म करे, थोड़ा हौसला करना पड़ता है। आ, चलें जी, उसके बाद पीटीसी हुआ, पीटीसी के हवाले से ख़बर भी है, उसको भी इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। पीआईए भी हो गया, पाकरी एक मरतबा फिर हो गया, वाह जी वाह क्या बात है। चलें जी, जिस हमारे दोस्त के पास है उससे कहते हैं जी थोड़ा थोड़ा सा बेचना शुरू करें। आईजीआई भी हो गया। चलें insurance कंपनीज के बड़े छक्के लगे हैं जी इस बार। आ, उसमें काफ़ी जो है वो आ, उसमें अमल दखल है, कुछ मामलात भी हैं, फिर इंटरेस्ट रेट भी ऊपर रहा। insurance कंपनियां काफ़ी कमा रही हैं इस बार। लोअर कैप की बात करें तो लोअर कैप में कुछ नहीं है। आगे चलते हैं जी और मज़ीद देखते हैं कि आज मार्केट की क्या सिचुएशन रही, ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है वो मार्केट की कैसी रही। माशाल्लाह से कमर्शियल banks वापस आ गए हैं अपनी जो है वो रफ्तार के अंदर और उसकी वजह जो है वो पॉलिसी रेट का बरकरार रहना है। मेरे हाथ एक डाटा लगा था, वो मैं कहीं सेव करके भूल गया हूँ, हो जाता है ऐसा।
कि उम्र का भी तकाजा है ना, बंदा बूढ़ा भी तो हो जाता ना। वो मैंने एक डाटा आया था मेरे हाथ कि किस share, किस जो है वो बैंक ने कितना पैसा जो है वो गवर्नमेंट को दे रखा है। वो ट्रिलियंस में था, ट्रिलियंस ऑफ रुपीस में। तो मेरा ये ख्याल था कि वो मैं आपके साथ share करूँ ताकि मुस्तकबिल में अगर आपको प्लानिंग करना चाहें तो उसमें आप कर सकते हैं। मैं इंशाल्लाह देख रहा हूँ, जैसे ही मुझे मिलता है तो मैं आपके साथ जो है वो share करने की कोशिश करूंगा। ओवरऑल मार्केट में आज परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही, दावा रिकवर कर गया जी। सेक्टर वाइज बात करें तो सबसे ज़्यादा कमर्शियल banks ने परफॉर्म किया, then fertilizer sector, investment banks दावा की वजह से, oil and gas, automobiles and so and so, तमाम की तमाम जो है वो मार्केट हमें परफॉर्म करती हुई नजर आई, मासिवाय सीमेंट सेक्टर के। सीमेंट सेक्टर पर मैं बार बार कह रहा हूँ, देखिए, नजर रखिए। फिर आप जो है वो जिस तरह से <laughs> सरमाया वाले अपना दिखा रहे हैं, या मैंने जिक्र किया था, खैर मैंने पहले जिक्र किया था, उन्होंने बाद में वीडियो बनाई। फिर इसी तरह से सीमेंट सेक्टर के कुछ share जो है वो हम बता रहे होंगे कि देखें जी ये share था, तो फिर आप कहेंगे जी ये देखें जी हमें तो पता ही नहीं चला, आपने बताया ही नहीं, नहीं तो हम भी खरीद लेते। ये टिप्स देने के हवाले से ना मुझे अब बात याद आ गई है अभी बातों बातों में, गपशप तो होती रहती है हमारे साथ ही। वो आ, आ, मैंने जिस स्कूल से पढ़ा ना, तो जिस दौर में हम पढ़ा करते थे ना, तो अंग्रेजी जो थी ना वो शुरू करवाते थे छठी क्लास में, यानी कि पांचवीं क्लास तक अंग्रेजी नहीं होती थी। हाँ, प्राइवेट स्कूल उस वक्त थे, आ, लेकिन चूंकि हम नहीं पढ़ते थे, हम गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते थे, तो छठी क्लास में हमें ए बी सी जो थी ना वो सिखाई जाती थी। तो मुझे अच्छी तरह से याद है कि वर्ब की जो है ना, वर्ब की वर्ब उसकी फॉर्म होती थी गो वेंट गॉन। तो वो अ, सवाल आया करता था कि जी पहली फॉर्म लिखी होती थी और साथ में पूछा जाता था कि इसकी दूसरी और तीसरी फॉर्म लिखे ना। ये मैं उन लोगों के लिए ये ये वाकया सुना रहा हूँ जो कहते हैं नहीं हमें वीडियो में टिप्स नहीं देते आप। तो वो मेरे उस्ताद साहब की बात मुझे अभी तक याद है। ये जो वे मेरे दूसरे वाले उस्ताद हैं जो छठी क्लास में मुझे पढ़ाया करते थे, जो मेरे दूसरे उस्ताद हैं, ये मैं उनकी बात नहीं कर रहा, उनका वो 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 और उस्ताद है मेरे। तो वो छठी क्लास में थे, तो वो जाहिर सी बात है वो निगरानी कर रहे थे। तो उनसे पूछा कि सर जी, मैंने नहीं पूछा, किसी ने पूछा कि सर ये इसकी मुझे दूसरी और तीसरी फॉर्म बता दें। उन्होंने कहा नहीं नहीं बेटा मैंने नहीं बतानी, मैं इस वक्त जो है वो निगरानी कर रहा हूँ, गो वेंट गान हो जा। <laughs> यानी कि उन्होंने वो, वो बता भी दिया कि गो वेंट गॉन हो जा, तो और उससे कोई ये कहा कि नहीं जी मैं तो निगरानी पे हूँ बेटा, मैं नहीं बता सकता। तो वो जब पेपर ख़त्म हुआ तो उसके बाद भी वो जो है बच्चा जो था वो उस्ताद साहब से शिकायत ही करता रहा, जी आपने बताया ही नहीं जी, मैंने आपसे पूछा भी था कि वर्ब की गो की दूसरी और तीसरी फॉर्म मुझे बता दें। <laughs> तो ये होता है कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन जो समझने वाले हैं या जो थोड़ा सा बारीक बीनी से देखते हैं उनको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं। नहीं तो बहुत सारे लोग इसी बात पर अटके रहते हैं कि पाक सुजुकी बेचें या ना बेचें। आगे चलते हैं जी, झुकते झुकते भी चलती रहती हैं वीडियो में, क्या करें। राइट। <clears throat> आगे चलते हैं जी और बात करते हैं कि आज दो तीन खबरें हैं। पहली खबर जो है वो सुई सदरन के हवाले से है कि सुई सदरन के बाद नॉर्दर्न ने भी गैस की कीमत में एक सौ सैंतालीस फीसद तक का इजाफा मांग लिया और अब इन दोनों कंपनीज का कहना यह है कि अगर हमें इजाफा ना दिया गया तो हम डिफ़ॉल्ट कर जाएंगे। डिफ़ॉल्ट जो है इनका करना बिल्कुल नहीं बनता। हालांकि इस बार इन्होंने जिस कदर गैस के बिल इकट्ठे किए हैं, मेरा एक अपना ज़ाती एक्सपीरियंस भी है कि मेरा मेरे पास एक छोटी सी प्रॉपर्टी है तो वो खाली थी, तो किराएदार नहीं थे कोई गुज़िश्ता दो महीने से, कोई अच्छा किराएदार नहीं मिला। मैंने कहा यार रहने दो, पड़ी रहने दो। उस खाली घर का जिसका एक जो है वो यूनिट भी नहीं चला गैस का, तो उसका बारह हज़ार रुपये बिल दिया जी मैंने अपनी जेब से। तो उसके बावजूद भी ये कंपनीज कह रही हैं जी कि हमें जो है वो इजाफा चाहिए। ये इजाफा बेसिकली ये नहीं मांग रही, ये लगते हाथों आईएमएफ के चक्कर में अपना काम सीधा करने जा रही हैं कि हमारी जो लीकेजेस वगैरह हैं या जो हमारी चोरियां जो हम करवाते हैं उसका पैसा भी अवाम से जेब से निकाला जाए तो निकाला जाएगा। कुछ निकाल लिया गया है, कुछ निकाल लिया जाएगा। लिहाजा जैसे ही इसकी खबर आएगी सुई सदरन और सुई नॉर्दर्न परफॉर्म कर सकते हैं। गो वेंट गॉन हो जा। <laughs> आगे चलते हैं जी, आगे चलते हैं और दूसरी खबर जो है वो विलियम सॉरी विलमोर के हवाले से है। उनका ये ख्याल है कि वो तेईस अशारिया दो फीसद का स्टेक जो है वो यूनिटी में खरीदना चाह रहे हैं। ये वजह है यूनिटी के परफॉर्म करने की। यहाँ पर मैं एक चीज़ और ऐड करता चलूँ, देखिए stock market में जितनी भी कंपनीज लिस्टेड होती हैं, बल्कि उसके अलावा भी आप किसी भी कंपनी में काम करते हो, क्या उस कंपनीज की आए दिन सेल्स की तरफ से या जो है वो परचेज की तरफ से या किसी भी और हवाले से क्या न्यूज़ नहीं आती रहती? आती हैं, लेकिन हम ये समझते हैं कि शायद जो कंपनियां stock market में लिस्टेड हैं सिर्फ उसकी न्यूज़ हमें पकड़नी है। नहीं, ऐसा नहीं होता। तमाम कंपनीज की, मैं एक छोटी सी बात ऐड करूं फिर हम आगे चलते हैं। मैंने दस साल जो है वो लेदर मैन्युफैक्चरिंग में काम किया। अब देखिए बेसिकली रोज़ाना की बुनियाद पर डाटा आ रहा होता था, ऑर्डर्स आ रहे हैं, नहीं आ रहे, कोई ट्रेड फेयर हो रहा है, अब वो उधर जा रहे हैं, वहां से न्यूज़ आ जाती थी, हाँ जी अच्छे अच्छे ऑर्डर्स मिल गए हैं। ये सिर्फ बात share करने का मकसद ये है कि share खरीदें, न्यूज़ खुद ब खुद आ जाएगी। न्यूज़ जन आती रहती हैं, बैड भी, पॉजिटिव भी, नेगेटिव भी। नेगेटिव न्यूज़ आती है, आप देखें उस न्यूज़ को एनालाइज करें। ये जो हमारा इन्वेस्टर वाला कोर्स था उसमें हमने बाकायदा तौर पर इस चीज़ को डिस्कस किया था कि न्यूज़ को आपने किस तरह से एनालाइज करना है। न्यूज़ को देखें, बैड न्यूज़ आई है, देखें कितनी बैड है, उसको उसको उसका वजन करें, देन देखें कि share कहां तक नीचे जा सकता है, बॉटम पर जाए उसको बाय करें और फिर अच्छी न्यूज़ का इंतजार करें। न्यूज़ आने के बाद खरीदा तो क्या खरीदा, या तो आपके रिसोर्सेज अंदर खाते हो तो आपको पता लग जाए। तो ये सारी बात बताने का मकसद ये है। अब टॉमसिल चल गया ना, क्यों चल गया भाई? <laughs> यूनिटी क्यों चल गया?
इसी तरह से बहुत सारे शेयर्स नीचे पड़े हैं, देखें, उनका वजन करें, उनकी न्यूज़ पढ़ें पिछली जो हैं। अगर आपको लगता है कि पिछली जो न्यूज़ है उनकी वो इतनी बुरी नहीं थी, सिर्फ मार्केट की वजह से और कुछ वैसे ही लोगों की देखा देखी की वजह से वो share नीचे गया है, बाय करें फिर आराम करें। वो जिन भी साहब ने वीडियो बनाई है, हम मैंने भी जिक्र किया था कि वो जिस तरह मैंने पाकरी का जिक्र किया कि वो कोई आज थोड़ी खरीदा है कि वो साढ़े छह रुपए का खरीदा हुआ अब आप ग्यारह रुपए पे चला गया और हो सकता है एक उसको लॉक और लग जाए। ऐसा नहीं होता, टाइम लगता है चीज़ों को। Share को खरीदें, इंतजार करें, न्यूज़ खुद ब खुद आ जाएगी, राइट। अब वो बात मैं दोबारा फिर तीसरी बार दोहरा देता हूँ, <laughs> गो वेंट गॉन हो जा। आगे चलते हैं जी, और आखिरी जो है वो जिक्र करते हैं पीटीसीएल का। अब पीटीसी जो है इसको लॉक क्यों रख रहे हैं? अब ये इसने पांच अरब रुपया उठाना है, सुकूक इशू करना है इसने, और इसकी विज ने जो है वो रेटिंग असाइन कर दी है ए माइनस वन प्लस। अच्छी रेटिंग असाइन की है एज कंपेयर टू जो इसकी प्रीवियस हिस्ट्री रही है, तो इसको उम्मीद है कि सुकूक की सूरत में इसको पैसा मिल जाएगा। ये होती है इंपॉर्टेंस रेटिंग की। आ, पिछले दिनों मैंने रेटिंग के ऊपर बात की थी, जिसमें हमने जिक्र किया था कि pakistan को अगर आईएमएफ से कर्ज मिल जाता है तो pakistan की रेटिंग बेहतर हो जाएगी। उस पर कुछ लोगों ने एतराज़ किया था। अब वो इस खबर को ज़रा एक बार फिर पढ़ लीजिएगा, उम्मीद है, लेकिन खबर ज़रा अंग्रेज़ी में है, शायद थोड़ा सा आप इसको ट्रांसलेट भी आप कर सकते हैं, उर्दू वाली अखबार में से भी आपको मिल जाएगी। खबर ज़रूर पढ़ा करें, और अगर मेरी तरह अगर आपकी अंग्रेज़ी कमज़ोर है तो कोशिश करें कि उर्दू में इसकी ट्रांसलेट करके पढ़ लें, गूगल ट्रांसलेटर लगा लें। आगे चलते हैं जी, और एक चीज़ का अब हम रोज़ाना की बुनियाद पर जो है वो इजाफा करेंगे, क्योंकि मेरे अपने साथ भी ऐसा दो बार हो चुका है कि चूँकि हम मुल्क से दूर हैं, पाँच पाँच घंटे का फ़र्क है, तो जिस दिन कंपनी ने एक्स होना था हमें पता ही नहीं चला, <laughs> तो हम उस बेचना चाह रहे थे, उसमें से निकलना चाह रहे थे, फिर हमें वो share रखना पड़ा। तो कोशिश करेंगे कि अब इस चीज़ को भी ऐड करें। आ, चार कंपनीज हैं मेरा ख्याल है जिनका एक्स होने जा रही हैं, जिसमें एक बैंक ऑफ पंजाब है, इनकी कल आखिरी डेट है, सॉरी कल ये एक्स हो जाएगी। उसके बाद जो है अस्करी कमर्शियल बैंक है, इसकी भी एक्स की डेट है कल, ढाई रुपए का डिविडेंड है, बीओपी का एक रुपए का डिविडेंड है। उसके बाद ईएफयू लाइफ insurance है, आ, इसका दस रुपये पचास पैसे का डिविडेंड है, इसकी भी कल डेट है। उसके बाद ईएफयूजी है, जनरल insurance है, इसका पाँच रुपये पचास पैसे का डिविडेंड है, इसकी भी कल एक्स डेट है और इंटाइटलमेंट बनेगी इसकी इक्कीस तारीख से। तो ये बेसिकली आपके साथ हम share कर दिया करेंगे ताकि अगर आपने कोई डिसीजन लेना है तो आप ले सकें। साथ में एक चीज़ का मैं और इजाफा करता चलूं कि ये प्राइवेट वेबसाइट है, डाटा ऊपर नीचे हो सकता है, यहाँ से आपको रिमाइंडर मिल जाएगा कि ओ यस मेरे पास ये share है, मैंने बेचना है, खरीदना है, क्या करना है, डिविडेंड लेना है, नहीं लेना, डिसीजन करना है। साथ में pakistan stock exchange की वेबसाइट से भी एक बार टैली जरूर कर लीजिएगा। आखिर में डिस्कस करते हैं जी आज की कैंडल को। कैंडल बहुत अच्छी है। कल की कैंडल के हवाले से मैंने जो राय दी थी वो यही थी कि सर ये कैंडल गो के थोड़ी सी ऊपर बनी है, लेकिन इसके बावजूद भी जहां बनी है अच्छी कैंडल है, पुरउम्मीद कैंडल है, आज उसका रिजल्ट आ गया। अब मार्केट के पास आगे जो रेजिस्टेंस है वो रफली कोई सिक्सटी सिक्स थाउजेंड की है और मेरा ख्याल है कि मार्केट को सिक्सटी सिक्स जो है वहां पर जाना चाहिए और मार्केट को परफॉर्म करना चाहिए। आईएमएफ की खबर भी आजकल में मिल जाएगी और इसके साथ साथ जो इस वक्त बातें हो रही हैं, मैंने कल भी दोहराई थी, लेकिन उसके बावजूद भी मुझे मैसेजेस आए। बिजली की कीमत, ये जितने भी मामला हैं ये यकम जुलाई से हो रहे हैं। इसका मतलब है कि हो सकता है कि स्टैंड बाय एग्रीमेंट का एक इशारिया एक अरब डॉलर भी आपको मिल जाए और उसके साथ खुशखबरी मिल जाए कि pakistan को नया प्रोग्राम जो है वो भी मिलने जा रहा है। दोनों न्यूज़ इकट्ठी आ सकती हैं। वॉल्यूम जो है वो मार्केट को मुकम्मल तौर पर सपोर्ट कर रहा है। अगर आप चाहते हैं कि मार्केट में से अपना कुछ स्टेक निकाल दें तो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड पर एग्जिट लेने में कुछ बीस, पच्चीस, तीस परसेंट कोई मुजायका नहीं है। बस जी इजाज़त दीजिए, काफ़ी ज़्यादा जो है वो गपशप रही आज। आ, मुझे फीडबैक दीजिएगा कि ये जो आ, हमने इस सेगमेंट का इजाफा किया है एक्स डेट के हवाले से, ये जो अनाउंसमेंट्स हैं कि एक्स डेट जो है वो कब आ रही है और उसको एक दिन पहले इन्फॉर्म कर दिया जाए, इसके हवाले पर बताइएगा कि इसको कंटिन्यू करें या कि कभी-कभी डिस्कस कर लिया करें। इजाज़त दीजिए जी, अल्लाह हाफिज़।